Education Technology Gyan channel में आपका स्वागत है। आज का आपका जो टॉपिक है वो रहेगा भाव सौंदर्य। ये क्या होता है या एक अध्यापक के लिए इसको बताना क्यों आवश्यक होता है या विद्यार्थियों को ये जानना क्यों आवश्यक है, क्योंकि यह कम से कम 20 नंबरों से संबंध स्थापित रखता है या 20 नंबरों को प्रभावित करता है यदि आपको भाव सौंदर्य नहीं आते हैं तो। तो प्रिय विद्यार्थियों, आपकी कक्षा में भाव सौंदर्य, शिल्प सौंदर्य और काव्य सौंदर्य के प्रश्न आते हैं। यानी तीन प्रकार के होते हैं सौंदर्य, भाव सौंदर्य, शिल्प सौंदर्य और काव्य सौंदर्य। इसी चीज़ को समझने में बच्चे जो हैं वो गलती करते हैं। कई बार प्रश्न आता है भाव सौंदर्य का, लिख देते हो शिल्प सौंदर्य। क्वेश्चन आता है काव्य सौंदर्य का, लिख देते हो शिल्प सौंदर्य। तो इसमें आप गलती करते हो, जिसमें ज़्यादातर आपके अंक कट जाते हैं, क्योंकि इन प्रश्नों की तरफ आप ध्यान नहीं देते हो तथा ज़्यादातर अध्यापक भी इन छोटी-छोटी बातों पर ध्यान नहीं देते हैं, जिससे आपको नुकसान होता है। आप राज्य मेरिट, जिला मेरिट व विद्यालय में टॉप आने से बच जाते हैं या नहीं आ पाते हैं। तो एक दो अंक भी यदि आपके कट जाते कट जाते हैं तो ये मानो कि कितने ही विद्यार्थियों से आप नीचे चले जाओगे। तो आज मैं आपको एक एक चीज़ क्लियर बताऊंगा, इसमें ध्यान से सुनना है, समझना है इस चीज़ को गौर से। भाव सौंदर्य क्या होता है? यदि आपके पास ये क्वेश्चन आ जाए कि इसका कोई पद्यांश या कोई दोहा आ जाए कि इसका भाव सौंदर्य लिखिए, तो पद्यांश में निहित संदेश, शिक्षा, विचार, कवि या कवयित्री के कहने का उद्देश्य आदि लिखना होता है। यानी भाव सौंदर्य का अर्थ हो गया कि भावार्थ, वो कहना क्या चाह रहा है, उस पद्य के अंदर क्या चीज आपको बताना बताने की कोशिश कर रहा है कवि या कवयित्री। तो वो सिर्फ संदेश लिखना है, वो शिक्षा लिखनी है, सिर्फ इतना ही लिखना है आपको, इसके अलावा और उसके अंदर कुछ भी नहीं लिखना है। वो होता है भाव सौंदर्य। ठीक है, फिर आता है शिल्प सौंदर्य। तो इसके अंदर अलग-अलग समस्या ये आती है कि कई बार याद आएगा शिल्प सौंदर्य का वर्णन करो, कलापक्षीय सौंदर्य कौन सा है, शिल्पगत सौंदर्य क्या है, भाषा सौष्ठव क्या है, शिल्प विशिष्ट क्या है। तो इनमें से कोई भी शब्द आ जाए तो उनका अर्थ एक ही होगा, उनका अर्थ आपको एक ही लेकर के उसका उत्तर देना है। आपको ये तो मालूम है कि भाषा सौष्ठव आप जानते हो क्या है, लेकिन ये नहीं जानते कि शिल्प विशिष्ट क्या है। तो यहीं पे बच्चों से गड़बड़ होती है, वो इस चीज़ को समझ नहीं पाते हैं। ये सभी चीज़ एक ही है, ये शायद आपको कहीं से नहीं मिलेगी या इसको ढूंढने में दिक्कत होगी, तो इसलिए मैंने सारा का सारा इकट्ठा करके यहाँ पे एक साथ डाल दिया। तो भाषा शैली कैसी होती है, सॉरी भाषा शैली कैसी है, यानी जो आपके सामने पद्यांश है उसकी भाषा शैली कैसी है, सरल है कि कठिन है, या लिखने का तरीका क्या है, अलंकारमय है या रसयुक्त है या कौन सी रीति है। तो भाषा शैली कैसी है, अलंकार कौन सा है और क्यों है उसके अंदर, वो लिखना होता है इसके अंदर। यानी कोई भी आपके पास पद्यांश आ जाए तो उसमें ये लिखोगे पहले तो भाषा शैली कौन सी है उसके, फिर उसमें अलंकार कौन सा है और क्यों है, कारण क्या है, रस कौन सा है, गुण कौन सा है, तत्सम शब्दों और तद्भव शब्दों का प्रयोग उसमें हुआ, कौन कौन से हुआ और कौन कौन से शब्द हैं, रचना कैसी है, तुकांत है कि अतुकांत है, रीति कौन सी है, शब्द शक्ति कौन सी है आदि लिखना होता है। यानी ये सारी व्याकरणात्मक जो चीज़ें हैं, बातें हैं, वो आपको शिल्प सौंदर्य के अंदर, कलापक्षीय सौंदर्य या शिल्पगत सौंदर्य, भाषा सौष्ठव या शिल्प विशिष्ट के अंदर लिखना होता है। ये सारी चीज़ें एक ही हैं, इनमें से कैसे भी प्रश्न घूम फिर के आ सकता है, तो इस चीज़ को आप ध्यान में रखें। फिर आता है काव्य सौंदर्य। तीसरा जो प्रकार है वो है काव्य सौंदर्य। तो भाव सौंदर्य, शिल्प सौंदर्य, कलापक्षीय सौंदर्य, शिल्पगत सौंदर्य, भाषा सौष्ठव, विशिष्ट, शिल्प विशिष्ट, अर्थात पद्यांश का अर्थ, भावार्थ और भाषागत विशेषताएं बतानी होती है। यानी काव्य सौंदर्य यदि आ जाए, ठीक है, तो काव्य सौंदर्य आ जाए तो उसके अंदर दोनों चीजें लिखनी होती हैं आपको, क्या क्या, शिल्पगत सौंदर्य और भाव सौंदर्य, ये दोनों चीजें लिखनी होती हैं। यदि काव्य सौंदर्य आ जाए कि निम्नलिखित निम्नलिखित पद्यांश का काव्य सौंदर्य लिखिए, तो उसमें तो आपको सारा ही लिखना है, भाव भी लिखना है उसका और उसकी व्याकरणात्मक जो बातें हैं वो भी लिखनी है। तो इस तीनों चीज़ों को आप अच्छी प्रकार से समझ जाओगे तो आपके अंक ये मान के चलो पंद्रह बीस अंक आप प्लस में हो जाओगे। तो धन्यवाद। सूचना अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। इसी प्रकार की एजुकेशन से संबंधित बातें आपको मैं बताता रहूँगा। Thank you.